अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome in this video. इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे Characteristics of Successful Entrepreneurs, क्योंकि अभी इनसे आपको बहुत कुछ सीखना है। इन कैरेक्टरिस्टिक्स को आपके साथ शेयर करने का पर्पज़ ये है कि आप जान पाएँ कि अभी तक वो तमाम एंटरप्रेन्योर्स जो कामयाब रहे हैं उनकी कामयाबी की वजह क्या है। इसको हम कहते हैं लर्निंग बाय अदर्स, यानी आप सीखेंगे और दूसरों से सीखेंगे। जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो तो बहुत से हैं, उनमें से हम चंद एक के बारे में बात करेंगे। आप इंटरनेट पे जाएं और जाके पढ़ें तो आपको और भी बहुत से कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेंगे पढ़ने को। इस वीडियो में हम बात करेंगे passion for business, tenacity despite failure, execution intelligence और डिसिप्लिन होने की। सबसे पहले हम बात करते हैं पैशन फॉर द बिजनेस। आपको जितने भी कामयाब एंटरप्रेन्योर्स मिले हैं, अगर आप उनकी कहानियाँ पढ़ें, उनकी बिब्लियोग्राफी पढ़ें, तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि अपने करियर के आगाज़ से ही उनके अंदर एक पैशन था for doing their own business. बगैर पैशन के अगर आप जॉब भी कर रहे हो तो आप अपने प्रोफेशन के अंदर एक्सेल नहीं कर पाएंगे। जब आप बिजनेस शुरू करते हैं तो आपके साथ बहुत सी बहुत से लोग जुड़ जाते हैं, आपका फाइनेंशियल रिस्क आपके साथ इन्वॉल्व हो जाता है, एक टीम आपके साथ इन्वॉल्व हो जाती है, आपका अपना टाइम कंज्यूम हो रहा होता है, अपनी एनर्जीज कंज्यूम हो रही होती हैं। ये तमाम रिसोर्सेज, चाहे वो फाइनेंशियल हो चाहे वो नॉन फाइनेंशियल हो, जब आप किसी एक ऑर्गेनाइजेशन को बनाने में कंज्यूम कर रहे होंगे तो वो ऑर्गेनाइजेशन बन नहीं सकती अगर आपके अंदर पैशन ना हो। सो, आपके अंदर एक पैशन ज़रूर होना चाहिए, चाहे आप जॉब ही क्यों ना कर रहे हो। बहुत से लोग ये समझते हैं कि पैशन ज़रूरी है सिर्फ और सिर्फ अगर आपने कोई एनजीओ ओपन करनी है, कोई ऐसा बिजनेस जिसका मकसद सिर्फ और सिर्फ लोगों की फलाह बहबूद हो, वहाँ पे भी पैशन की ज़रूरत होती है, मगर कमर्शियल बिजनेस को भी उतने ही पैशन की ज़रूरत होती है। आप जितने भी बड़े बिजनेसेस को जानते हैं, जितने भी बिजनेस एम्पायर्स को जानते हैं, वो बगैर पैशन के खड़े नहीं हुए हैं। So successful entrepreneurs basically are very passionate about their business. Second most important चीज़, और शायद ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, and that is tenacity despite failure. Failure से आपने नहीं घबराना। बेसिकली जब आप किसी की बिब्लियोग्राफी पढ़ रहे होते हैं तो आप तब पढ़ रहे होते हैं जबकि वो एक कामयाब बिजनेस पर्सन या एक कामयाब एंटरप्रेन्योर बन चुका होता है और आप उसको उसके फाइनल फेज में देख रहे होते हैं जबकि वो एक सक्सेसफुल पर्सन बन चुके होते हैं। उसके पीछे जितनी हार्डशिप होती है, उसके पीछे जितना काम होता है, उसके पीछे जितनी पेस्पिरेशन होती है, बेसिकली वो आपकी नज़रों से ओझल होती है। सो हम ये राय बना लेते हैं कि शायद इन्होंने अपने काम का आगाज़ किया, इनको अच्छे लोग मिलते चले गए, ये अच्छे फैसले करते चले गए, मार्केट डायनामिक्स भी इनके हक में थी, इसलिए ये आज बहुत कामयाब एंटरप्रेन्योर्स हैं। ऐसा हरगिज़ नहीं है।
जितने भी एंटरप्रेन्योर्स होंगे, जब आप उनसे बात करना शुरू करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि इनिशियल ईयर्स में, यानी पहले चार पाँच सालों के अंदर उनको कितनी सक्सेसिव फेलियर्स का सामना करना पड़ा। आप इंटरनेट पे जाइए तो आपको पता ही चलेगा कि जितनी भी इन्वेंशंस आज तक इस दुनिया में हुई हैं उसके पीछे एक सीरीज ऑफ फेलियर एफर्ट्स थी, मगर at the end of the day किसी ने हौसला नहीं छोड़ा, किसी ने वो काम करना नहीं छोड़ा, किसी ने अपने हौसलों को पस्त नहीं होने दिया। इसीलिए at the end of the day उन्होंने वो फिनिश लाइन क्रॉस की और कामयाब ठहरे। सो, इसीलिए अगर आप एंटरप्रेन्योर बनना चाहते हैं तो प्लीज़ किसी बहुत बड़े ख्वाब के साथ मत आएगा कि तमाम चीज़ें आपके हक में बेहतर होंगी। आपको इनिशियल सेटबैक्स फेस करने पड़ेंगे और आपके अंदर इतना स्टेमिना होना चाहिए कि आप इनिशियल सेटबैक्स का सामना कर सकें। अब आते हैं उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात की, and that is execution intelligence. ये हद से ज़्यादा ज़रूरी है। आप जितने भी एंटरप्रेन्योर्स देखेंगे, आपसे बहुत से वीडियोस में पहले भी बात हो चुकी है, किसी के पास आइडिया बहुत अच्छा है, किसी के पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं, किसी के पास मार्केटिंग स्किल्स बहुत अच्छी हैं, but at the end of the day एक एंटरप्रेन्योर को ऑल एंड ऑल होना पड़ता है। उसको एक अच्छा फाइनेंशियल मैनेजर होना पड़ता है, उसको एक अच्छा एचआर मैनेजर होना पड़ता है, उसको एक बहुत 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 बेहतरीन मार्केट की सेंस और उसके अलावा बेहतरीन सेलर होना पड़ता है। बहुत से तो लोग ये टर्म इस्तेमाल करते हैं कि be a shameless seller of your product और योरसेल्फ, यानी आप अपनी चीज़ बेचने का हुनर जानते हो, आप मार्केट डायनेमिक्स से वाकिफ़ हो, आप लोगों से बात करना जानते हो। So at the end of the day अगर आपको हम रिसोर्सेज दे भी दें, at the end of the day आपके पास एक बहुत अच्छा बिजनेस आइडिया ही क्यों ना हो, लेकिन अगर आप चीज़ों को एग्जीक्यूट करना नहीं जानते, यानी in other words planning phase आपका बहुत अच्छा है लेकिन आप उन चीज़ों को एग्जीक्यूट करना नहीं जानते, तो डे एंड के ऊपर अगेन आपको एक फेलियर का सामना करना पड़ेगा। इस वक्त अगेन I repeat, आप जितने भी सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स की बिब्लियोग्राफी देख पढ़ेंगे उसमें एक चीज़ जो आपको बहुत ज़्यादा नज़र आएगी, that is execution intelligence. उनको एग्जैक्टली मालूम था कि उनको कौन सा रिसोर्स इस्तेमाल करना है, कब कब इस्तेमाल करना है, अपने रिसोर्स वेस्टेज किस तरह से कंट्रोल करने हैं, अपनी फाइनेंशियल मैनेजमेंट का क्या करना है, और ख़ास तौर पे नो your team, यानी अपने टीम मेंबर्स जो उन्होंने अपने साथ मिलाए हैं at the end of the day उनसे किस तरह से काम लेना है। सो एग्जीक्यूशन इंटेलिजेंस बहुत एक अहम कैरेक्टरिस्टिक है और जितने भी आपको एंटरप्रेन्योर्स मिलेंगे उन सब एंटरप्रेन्योर्स में आपको एग्जीक्यूशन इंटेलिजेंस नज़र आएगी। इसकी वजह क्या है कि आपको क्यों एग्जीक्यूशन इंटेलिजेंस चाहिए होती है? देखिए, बिजनेस स्टार्ट करना इटसेल्फ एक बहुत अ, मुश्किल काम है। जब आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे होते हैं तो at the end of the day आपको बहुत सी फ्रस्ट्रेशन का सामना करना पड़ा होता है। कभी आपका बहुत अच्छा एम्प्लॉय आपको छोड़ के जा रहा होता है, कभी प्रोडक्ट डिज़ाइन के इश्यूज आ रहे होते हैं और वो रिजॉल्व नहीं हो पा रहे होते, कभी कोई टेक्निकल इशू आ रहा होता है, कुछ नहीं तो आपकी टीम मेंबर्स के दरमियान में कुछ कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं। इसीलिए एक बहुत मशहूर फ्रेज है कि to open a business is very easy, to keep it open is very difficult. जितने भी इंक्यूबेशन सेंटर्स इस वक्त पाकिस्तान में काम कर रहे हैं, जब हम उनकी सक्सेस रेशियो के बारे में बात करते हैं तो हम उसकी सक्सेस रेशियो देखते हैं कि उन इंक्यूबेशन सेंटर्स के अंदर जितने भी बिजनेस आइडियाज़ आए और वो, अ, बिजनेस आइडिया फ्लरिश हुए और उसके बाद कोई एक कंपनी या कोई एक पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर हुई, तो वो अपने आने वाले अगले तीन सालों के अंदर क्या सस्टेन कर पाई। वैसे तो ये पाकिस्तान में नहीं, ऑल ओवर द वर्ल्ड एक ग्लोबल फिनोमेना है कि जितने भी स्टार्टअप्स होते हैं उनमें ज़्यादातर स्टार्टअप पहले दो सालों में या तीन सालों में बंद हो जाते हैं। उसकी मल्टीपल रीजंस हो सकती हैं। बाज़ औक़ात आपका पैशन नहीं होता बिजनेस के लिए, आप सिर्फ एक्सपेरिमेंटल फेज में होते हैं, सो इसलिए बिजनेस कर रहे होते हैं। बाज़ औक़ात आपकी टीम बहुत अच्छी होती है बट डे एंड के ऊपर आप और आपकी टीम में ऐसे कॉन्फ्लिक्ट्स हो जाते हैं कि टीम ही डिसॉल्व हो जाती है। समटाइम्स आपका आइडिया अभी मार्केट में आया नहीं होता और कोई और उस आइडिया को मार्केट में आपसे पहले ले आता है, या फिर at the end of the day आपसे जो सबसे ज़्यादा कॉजेज ऑफ फेलियर है, that is the financial failure, आपसे अपना बिजनेस मैनेज नहीं हो पाता, आपसे बजटिंग नहीं हो पाती, या आपने फोरकास्टिंग में कोई गलती की होती है और आप दो तीन सालों के अंदर अपने break even point, break even का मतलब है no profit no loss, so आप अपना ब्रेक इवन पॉइंट भी अचीव नहीं कर पाते और इसीलिए बिजनेसेस क्लोज हो जाते। So I repeat, execution intelligence is truly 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 important for a successful entrepreneur. इस वीडियो के आखिर में हम बात करते हैं डिसिप्लिन के। अगेन हमारे यहाँ एक कॉमन मिथ बन गई है, अगर आपको याद हो the common myths we have discuss about the entrepreneurs, उसमें हमने कहा था कि एक कॉमन मिथ है एंटरप्रेन्योर्स के बारे में कि आप एंटरप्रेन्योर तभी बनते हैं जब आपको नाइन टू फाइव की जॉब न करनी हो, आप आ, किसी के बॉस जो है वो बनना चाहते हो, या आप किसी बॉस की सुपरविजन में काम ना कर रहे हो, आप अपने आप को बाउंड ना कर सके किसी एनवायरनमेंट या किसी रूल्स एंड रेगुलेशन के मुताबिक, तो आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं।
लेकिन the most important question is कि अगर आप एंटरप्रेन्योर बन गए हैं तो क्या आपके लिए डिसिप्लिन ज़रूरी है या नहीं? द the answer is कि डिसिप्लिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। डे एंड के ऊपर हम ये अस्यूम अगर करें कि आपने एक स्टार्टअप शुरू किया है और उस स्टार्टअप को फ्लरिश होना है, ग्रो करना है, उसको उसको स्केल अप करना है आपने, यानी एक बड़ा बिजनेस जो है वहाँ तक आप लेके जाएंगे उसको ग्रो करके, तो डे एंड के ऊपर ये सारे काम बगैर डिसिप्लिन के हो ही नहीं सकते। आपको हर चीज़ को प्रायोरिटाइज करना है, आपको हर चीज़ की जो है वो टू डू लिस्ट बनानी है। आप टाइम पे नहीं आएंगे तो आपके एम्प्लॉयज़ भी टाइम पे नहीं आएंगे। आप फाइनेंशियल रिसोर्सेज का मिसयूज़ करेंगे, आपके एम्प्लॉयज़ भी फाइनेंशियल रिसोर्सेज का मिसयूज़ करेंगे। आप कंफ्यूजन दिखाएंगे, आपके एम्प्लॉयज़ में भी वो कंफ्यूजन ट्रैवल हो जाएगी। और अगर इन केस आपको ये मालूम नहीं है कि अपने रिसोर्सेज को किस तरह से मैनेज करना है, तो आप वेस्टेज ऑफ रिसोर्सेज को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। सो डे एंड के ऊपर ये जो एक मिथ है कि entrepreneurs are very easy going, entrepreneurs बड़े रिलैक्स होते हैं, एंटरप्रेन्योर्स बनते ही इसीलिए हैं क्योंकि वो जॉब करना नहीं चाहते, वो एक डिसिप्लिन एनवायरनमेंट में काम ही नहीं कर सकते। It's only a myth. आपको डिसिप्लिन भी क्रिएट करना पड़ता है, आपको खुद भी डिसिप्लिन होना पड़ता है और आपको अपनी टीम या अपनी एम्प्लॉयज़ के दरमियान में उस डिसिप्लिन को मेंटेन भी करना पड़ता है। सो आई रिपीट, हमने इस वीडियो के अंदर बेसिकली uh, बात की है passion for business, tenacity despite failure, execution intelligence और डिसिप्लिन होने की। नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं।